इसके होली में पत्चीस सो कोड़ों का बिजनेस जर्रेट हुआ जो पिछले सार से 25% जादा ग्रोध हुआ इस बार 2024 में ए नमबर जश्ट डबल होने आला है यानि इस बार के होली में 50,000 कोड़ों का बिजनेस जर्रेट होगा ये मैं नहीं खुद CIT बोर ही है CIT Confederation of All India Traders का रिपोर्ट है Welcome to Hirendra Madhugar YouTube चला है इस जूडियों हम बात करेंगे होली का मार्केट इंडिया में कितना बड़ा है और फेस्टिबल से का मार्केट कैसे इंडिया के एकोनोमी में ग्रोध दिला आ रहा है और कैसे लोकल बिजनेस बूम कर रहे हैं कैसे आप बिजनेस बना सकते हो होली कितने important festival है हमारे लिए ये तो आप जानते हो होली का festival 4th century से चला आ रहा है तब से होली का market बढ़ते आ रहा है होली सिर्फ इंडिया में celebrating करते है USA, Australia, Russia, Belgium, France इस सारे countries में होली celebrate करते है इसके अलावा और वी बहुत country है जो होली festival को celebrate करती है हम आते हैं अपने point पर होली के 5 साल के market देखे तो 2019 में 4,500 कोड़ का revenue generate हुआ सिर्फ गुलाल से 2022 में ए नमबर 5 गुना ज़ादा हो गया 2022 में देखे तो 25,000 कोड़ का revenue generate हुआ और पिछले सारे 25% ज़ादा growth हुआ इस बार के होली में ए नमबर जश्ट डबल होने आला है इस बार 50,000 कोड़ पर revenue generate होगा ए मैं नहीं खुद CIT पूर रही है होली के business sector में कोई exact data number नहीं है इसलिए मैंने दो category में divide किया है पहला major category इसमें आता है गुलाल and toys सब से जाता है दोनों पूर्ट में revenue generate होता है क्योंकि गुलाल के बिना होली कैसे खेले है दूसरा minor category इसमें आता है snacks, food, भांग and कुछ mislinious चीज इसमें भी बहुत ज़्यादा revenue generate होता है ए नमबर आने वाले समय में बढ़ते ही रहेगा होली में most of the revenue local business से आते है होली बहुत ज़्यादा impact करती है हमारी economy को grow करने के लिए इंडिया top country है जो होली में बुलाल को export करती है 2023 में 937 export हुए इस सारे export France, Australia, Belgium, Russia, UK and many more countries में हुए होली में आप business start करके अच्छा profit बना सकते हो क्योंकि होली में most of the revenue local business से आते है वीडियो पसांदे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सस्क्राइब करें और मुझे फ़लो कर लें इस्टाग्राब है जहां मैं startup के बारे में आपको बताता हूँ मिलते हैं next वीडियो में